इतनी गर्मी में शिकार करने निकले हैं इन बीजेपी बालों को इसलिए भी हरवा देना कि इतनी गर्मी में नोनों चुनाव करवाया है इस गर्मी में पानी बहुत खुब पीजी साथ में पानी हमेशा रखी है गर्मी में चुनाव नेता परिशान जनता बेहार आस्मान से आग बरस रही है तो सियासी पारा भी आउट आफ कंट्रोल हो रहा है एक दूसरे पर वार पलत वार जारी है पसीने से लथ पत नेता चुनाव में जीत का आशिरवाद मांग रहे हैं प्रधान मंत्री मोदी लगा तार अपनी सभाओं में गर्मी से बचने की अपील कर रहे हैं सबसे पहले मैं यही कहूँगा इस गर्मी में अपने स्वास्थ का ध्यान जरूर रखिए आपको ज्यादा से ज्यादा लोगों के घरों में जाना होता है गावों में जाना होता है बूथ पर जाना होता है और इसलिए मेरा एक सुझाव है कितना ही काम करिए लेकिन पानी बहुत खुब पीजी है साथ मैं पानी हमेशा रखी है और कभी भी बीना खाए गर से निकले नहीं मेरा लंबे समय का अनुभव है इसलिए मेरी सदा आपको जरूर काम आएगी गर्मी के साथ साथ सियासी तपन भी अपने चरम पर है असी सीटों वाले उत्तर प्रदेश में विपक्ष के सबसे बाड़े चहते अखिलेश यादों को सुनिये बूद पे पहुँचोगे? एक बात और मैं कहना चाहता हूँ इन बीजेपी वालों को इसलिए भी हरवा देना कि इतनी गर्मी में नोनों चुनाव करवाया है बताओ आपको हमें सब को परिशान कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? इंडिया अलायंस वाले बबबड शेव ताइगर जो इतनी गर्मी में शिकार करने निकले हैं चार जून के बाद क्या होका? ये तो भविश्य के धरातल में छेपा है लेकिन गर्मी को लेकर सियासर हमने का नाम नहीं ले रहे चार तारी को ये इविएम पर ठीकरा फोड़ेंगे और छे तारी की इनकी टिकिट बूख है बैंकोक थाइलेंड छुट्टी पर चले जाएंगे हम तो एक गमचा लेकर गुमते हैं बांद कर चलते हैं पूर्वान चलवालो गर्मी में यहीं रहते हो ना कहां रहोगे यहीं रहते हो ना मोदी जी भी यहीं रहते हैं और लाराउल बाबा गर्मी थोड़ी बढ़ते ही बैंकोक थाइलेंड इटली चले जाते हैं कल आखरी चरण के प्रचार का आखरी दिन है और उससे पहले सभी पाइटियों ने प्रचार में अपनी पूरी ताकत जोग दी है साथमे चरण में आठ राज्जियों और केंड़ शासित प्रदेशों की कुल 57 सीतों पर चुनाव है इन 57 सीतों में से कई ऐसी सीते हैं जहां इस वक्त तापमान डराने वाला है पंजाब के बठिंडा में 49 दिग्री, अमरित सरो जालंधर में 46 दिग्री, यूपी के वारा नसी में 48 दिग्री, गाजीपुर में 45 और गोरखपुर में 41 दिग्री तापमान है बिहार के पतना में 43 जबके नालंदा में 44 दिग्री तापमान दर्ज किया गया बीच चुना बिहार से जगजोर देने वाली खबर आई बिहार के शेखपुरा में 50 से अधिक छात्राओं की भीशन गर्मी से तबियत बिगर गई गर्मी में स्कूल खोलने से नाराज लोग साड़क पर उतर आए शेक्षा विभाग के एडिशनल चीफ सेकरेटरी केके पाठक के खलाब तेजस्वी यादों ने मोर्चा खोल दिया शेखपुरा के करीब भी नालंदा है जहां आखरी चरण में एक जून को वोटिंग है ऐसे में सियासी पारा अभी और गर्माने वाला है